हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का इस वीडियो और इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मैं हूं अजय। आज हम शुरुआत करेंगे पेज नंबर 105 से क्वेश्चन नंबर 3 से। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि ये वीडियो मैं क्यों बना रहा हूं, क्योंकि जो क्वेश्चंस मैं डिस्कस करने जा रहा हूं ये आपको बहुत जगह मिलेंगे। आपको जो आंसर बुक आपके पास पड़ी होगी उसमें इसके आंसर्स होंगे, बहुत सारी वेबसाइट्स पे आपको इसके आंसर्स मिलेंगे। लेकिन कई बार होता क्या है, कुछ क्वेश्चंस के आंसर्स जो बुक में या फिर वेबसाइट्स पे दिए होते हैं वो मैच नहीं करते, यानी कि जो क्वेश्चन पूछा होता है उससे जुड़ा हुआ आंसर कम दिया गया होता है, फालतू की बकवास ज्यादा लिखी होती है, जिसकी वजह से क्या होता है आप उन सभी को याद कर लेते हैं और फिर वही एग्जाम में लिखाते हैं, फिर आपको नंबर नहीं मिल पाते। आप सोचते हैं कि हमने मेहनत पूरी की, हमने क्वेश्चन का आंसर भी पूरा पूरा सही लिखा जैसा हमारी बुक या कॉपी में था, लेकिन फिर भी हमें नंबर क्यों नहीं मिल पाए? क्योंकि जो आपका आंसर था ना वो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग नहीं दिया गया था, इसलिए ऐसा था। तो ऐसी गलती स्टूडेंट्स से ना हो इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, और जो आंसर्स हैं उसका एक एक वर्ड मैं बहुत ही सोच समझ कर लिखता हूँ ताकि आप उतना ही याद कराएं करें जो सही है और जिससे आपको पूरे पूरे नंबर मिल सकें। इसीलिए मैं वीडियो में सिर्फ एक या दो क्वेश्चन ही डिस्कस करता हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन ये है, how is oxygen and carbon dioxide transported in human beings. Transport का मतलब तो आप समझते ही हैं कि एक जगह से दूसरी जगह जाना। तो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड ह्यूमन बीइंग्स में कैसे ट्रांसपोर्ट होती है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो ये देखिए इसका आंसर है। इसका आंसर समझने के लिए आपको जो लंग्स की स्ट्रक्चर है, फेफड़ों की जो स्ट्रक्चर है जिसमें ब्रोंकाई, ब्रोंकियोल्स, एल्वियोलाई होते हैं, ये सब पता होना जरूरी है, तभी आपको थोड़ा आंसर समझ में आएगा। तो चलिए एक बार उसको भी देख लेते हैं। ये देखिए हमारे फेफड़े कुछ इस तरह से बने हैं। ये देखिए, ये रही नेसल पैसेज, यहाँ से ऑक्सीजन या कह सकते हैं एयर एंटर करती है और वो यहाँ पे जाती है। इसके बाद छोटी छोटी ब्रोंक्यूल्स, और ब्रोंक्यूल्स के एंड में क्या होती है, देखिए बैलून जैसे स्ट्रक्चर है यहाँ पे, जिसको हम क्या बोलते हैं, एल्वियोलाई बोलते हैं। तो ये होती है एल्वियोलाई। तो एल्वियोलाई के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो जितनी भी ऑक्सीजन यहाँ से एयर हम लेंगे वो कहाँ जाएगी लास्ट में, वो जाएगी एल्वियोलाई के अंदर। उसके बाद आगे क्या होगा वो समझाता हूं मैं आपको। तो देखिए ब्लड जो है, ब्लड में क्या होता है, हीमोग्लोबिन। तो haemoglobin present in blood has high affinity for oxygen. तो हीमोग्लोबिन का ब्लड सॉरी ऑक्सीजन के प्रति बहुत ज्यादा एफिनिटी होती है। एफिनिटी मतलब लगाव, लगाव कह सकते हैं आप या जुड़ाव कह सकते हैं। जुड़ाव मतलब किसी चीज से जुड़े रहना।
तो हीमोग्लोबिन हीमोग्लोबिन को ऑक्सीजन से बहुत लगाव है, बहुत प्यार है, बहुत जुड़ाव है। तो होता क्या है, जैसे ही ऑक्सीजन एल्वियोलाई में पहुंचेगी तो एल्वियोलाई के जस्ट पास में ब्लड की वेसल जारी होती है ऐसे। चलिए मैं आपको दोबारा यहाँ बना के दिखाता हूँ। ये रही मान लीजिए एल्वियोलाई, इसके जस्ट पास में क्या होता है, ये ब्लड वेसल जाती है। तो यहाँ है ऑक्सीजन और यहाँ है हीमोग्लोबिन। तो हीमोग्लोबिन को ऑक्सीजन से बहुत ज्यादा प्यार है, तो वो क्या करता है, हीमोग्लोबिन यहाँ पे चुंबक की तरह काम करेगा, ऑक्सीजन को खींच लेगा। खींच लिया उसने ऐसे, और फिर ये ब्लड चलता रहेगा इसमें, और ब्लड के साथ साथ हीमोग्लोबिन भी चलता रहेगा। तो जो उसने ऑक्सीजन खींचा है उसको लेकर बॉडी के हर एक सेल तक जहां ऑक्सीजन की जरूरत है वहां पहुंचा देगा। तो इस तरह से जो है हीमोग्लोबिन क्या करता है, ऑक्सीजन को बॉडी के हर एक पार्ट तक, हर एक सेल तक जहां भी जरूरत है ऑक्सीजन की वहां ट्रांसपोर्ट कर देता है। तो इसमें जो है आप ये तीन लाइन का आंसर लिख सकते हैं। अगर आप डायग्राम बना सकते हैं जैसे मैंने बनाया रफ सा एल्वियोलाई और ब्लड वेसल का, वो भी ड्रॉ कर सकते हैं। तो haemoglobin transports oxygen to oxygen deficient cells. इस तरह से जो है हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट कर देगा ऑक्सीजन डेफिशिएंट सेल्स तक, जिन सेल्स के पास ऑक्सीजन नहीं है वहां तक। चलिए बात करते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड की ट्रांसपोर्ट कैसे होगी, क्योंकि हमें सवाल में पूछा गया था ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड दोनों की ट्रांसपोर्ट बतानी थी। हमने ऑक्सीजन की डिस्कस कर लिया, अब बात करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड। तो कार्बन डाइऑक्साइड देखिए हमें चाहिए नहीं, कार्बन डाइऑक्साइड कहां से बनती है? कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो हमारे सेल्स में से बनती है, बॉडी से बनती है। बॉडी के अंदर जितनी भी रिएक्शंस, जैसे खाने का पचना है, ग्लूकोज या पायरुवेट, इससे पहले वाले क्वेश्चन में जब मैंने डिस्कस किया था तो पायरुवेट ऑक्सीजन की प्रेजेंस में टूटता है और CO2 बनती है। तो हमारे सेल्स क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड एक वेस्ट की तरह, हमारे सेल्स के लिए CO2 एक वेस्ट है, वो छोड़ते हैं, तो उसको बॉडी से निकालना जरूरी है। तो कैसे निकाली जाती है कार्बन डाइऑक्साइड, देखिए तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है ना वो सोल्यूबल इन वाटर, वाटर में आसानी से घुल जाती है। और ब्लड प्लाज्मा की बात करें, ब्लड प्लाज्मा में करीब 90% पानी है, तो बस हो गया काम आसान। जो भी ब्लड फ्लो हो रहा है उसमें ब्लड प्लाज्मा है और ब्लड प्लाज्मा में 90% पानी है, तो जो कार्बन डाइऑक्साइड सेल्स ने बनाई, ये मान लीजिए एक सेल है जो मैंने सर्कल सा बनाया, इसमें CO2 बनी, तो ये CO2 क्या करेगी, ये CO2 यहां चली जाएगी ब्लड में। क्यों चली जाएगी? क्योंकि CO2 को पता है कि वो प्लाज्मा में आसानी से घुल सकती है। तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है वाटर में आसानी से घुल सकती है और ब्लड का प्लाज्मा 90% पानी है, तो इस तरह से कार्बन डाइऑक्साइड घुल जाएगी घुली हुई तरीके से। It is transported in dissolved form. यहाँ फॉर्म आएगा, फॉर्म आप डाल देंगे यहाँ पर F O R M, तो डिसॉल्व्ड फॉर्म, डिसॉल्व घुले हुए रूप में जो है ये बॉडी टिश्यूज से निकलती है। फिर यहाँ से ये लंग्स में जाएगी, फेफड़ों में जाएगी और वहाँ से डिफ्यूजन प्रोसेस से बॉडी से बाहर हो जाएगी। तो डिफ्यूजन प्रोसेस से जो है एल्वियोला ब्लड वेसल्स से ये लंग्स में चली जाएगी। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। इसमें पूछा गया how are the lungs designed in human beings to maximise the area for exchange of gases. इसमें बताना है कि लंग्स को किस तरह से डिजाइन किया गया है ताकि गैसेस को एक्सचेंज करने का जो लंग्स का काम है वो अच्छे से हो सके, वो मैक्सिमाइज, मैक्सिमम एरिया प्रोवाइड कर सके। तो अगर आप डायग्राम को देखिए ध्यान से तो आप इसमें ये लिख सकते हैं कि लंग्स में क्या होता है कि सबसे पहले ब्रोंकाई होती है, ब्रोंकाई के बाद ब्रोंकाई और छोटी-छोटी पाइप्स में डिवाइड हो जाती है, उसको हम क्या बोलते हैं, ब्रोंक्यूल्स। तो ये देखिए बड़ी वाली पाइप जो आ रही है इसको ब्रोंकाई और फिर ब्रोंक्यूल्स, जो उसके बाद एक पाइप और डिवाइड हो जाएगी इसको हम क्या बोलते हैं, ब्रोंक्यूल्स बोलते हैं। तो डायग्राम में आप देख पा रहे होंगे ये ब्रोंकाई है और ब्रोंकाई आगे छोटे-छोटे पाइप्स में और डिवाइड हो गई, उसको हम क्या बोलते हैं, ब्रोंक्यूल्स। और ब्रोंक्यूल्स के एंड पे क्या लगा होता है, एल्वियोलाई, बैलून जैसा स्ट्रक्चर है जो कि सरफेस एरिया, एरिया को बढ़ा देता है। इस तरह से जो है एक्सचेंज का काम। इसके अलावा जो ये एल्वियोलाई, यहाँ पे बहुत सारी ब्लड वेसल्स होती हैं, ब्लड की कैपिलरीज, पतली पतली ब्लड वेसल्स पास करती हैं इसके आसपास से बहुत सारी, क्योंकि ब्लड से ही कार्बन डाइऑक्साइड ली जाएगी और ब्लड को ही ऑक्सीजन दी जाएगी। तो यही चीज़ आप यहाँ पे आंसर में लिख सकते हैं कि लंग्स के अंदर एयर पैसेज जो है वो डिवाइड होता है ब्रोंकाई में, और ब्रोंकाई जो है फर्दर डिवाइडेड इनटू ब्रोंक्यूल्स, और ब्रोंक्यूल्स कहाँ खत्म होती हैं, बैलून जैसे स्ट्रक्चर जिसको हम क्या बोलते हैं, एल्वियोलाई। एल्वियोलाई की बात करें, ये क्या होते हैं, बहुत पतली वॉल होती है और provide large surface area for exchange of gases. और इसके अलावा एल्वियोलाई जो है उसमें richly supplied with thin blood capillaries for the exchange. तो एल्वियोलाइज के आसपास बहुत सारी जो है ब्लड कैपिलरीज होती हैं ताकि एक्सचेंज हो सके। तो ये था क्वेश्चन नंबर फोर पेज 105 का। तो आई होप आपको दोनों के दोनों क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। अगर समझ में आ गए हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर समझ नहीं आए तो वीडियो को डिसलाइक कीजिए और जो कमी रह गई है वो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए ताकि हम वीडियो को और इम्प्रूव कर सकें।